Hello and welcome back to wings ek Udaan. So दोस्तों, आ, कितना सिलेबस कंप्लीट हुआ, कितना पेंडिंग है, आज मैंने एक वीडियो से पहले अपलोड कर दिया है, आप चैनल पे देख लें। आ, दूसरा, फर्स्ट से फर्स्ट ऑफ अगस्त से हम पीडीएफ की डिस्कशन शुरू करने जा रहे हैं, तो I hope सबके पास पीडीएफ होगी, जिसके पास नहीं है आपको लिंक मिल जाएगा इसी वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप उसमें विजिट करके आप देख सकते हैं कि आप कैसे वो पीडीएफ ले सकते हैं। तो आज जो मैं टॉपिक शुरू कर रहा हूँ उसका नाम है source document and voucher. ठीक है, तो चलिए जान लेते हैं कि क्या है source document और क्या है voucher. इससे पहले आपको याद होगा कि जो मेरा वेरी फर्स्ट वीडियो था उसमें मैंने आपको अकाउंटिंग प्रोसेस के बारे में बताया था, जिसमें मैंने ये कहा था कि जो हमारी अकाउंटिंग प्रोसेस है वो स्टार्ट होती है आइडेंटिफिकेशन से लेके, यानी हम पहचान करते हैं बिजनेस और नॉन बिजनेस ट्रांजैक्शन के बीच, उसके बाद मेजर करते हैं in terms of money value, और उसके बाद फिर हम उसकी रिकॉर्डिंग शुरू करते हैं। रिकॉर्डिंग का मतलब होता है कि हम जितनी भी डे टू डे ट्रांजैक्शंस हैं, हमारी दिन भर की ट्रांजैक्शंस हैं, वो सब एक ही जगह पे रिकॉर्ड करते हैं, इसको हम कहते हैं जर्नलाइज करना, राइट। ये मैंने बताया था। लेकिन जितनी भी ट्रांजैक्शंस हम रिकॉर्ड करते हैं उनको रिकॉर्ड करने के लिए हमें किसी एविडेंस की ज़रूरत होती है। हम ऐसा ही नहीं है कि अपने से ही रिकॉर्ड कर दी, हमें कोई एविडेंस चाहिए होता है जिसको हम बोलते हैं source document. ये source document क्या है? जो भी हम बिल इशू करते हैं किसी को या किसी से बिल लेते हैं, कोई चीज़ बेची तो हम किसी को बिल देते हैं, कोई चीज़ खरीदी तो उससे बिल ले लेते हैं। ये बिल ही हैं हमारे जो source document होती हैं, एक एविडेंस होते हैं कि जिन एविडेंस की हेल्प से हम किसी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं। तो एक हमारे पास एक प्रूफ रह जाता है कि दो लोगों के बीच कोई ट्रांजैक्शन हुई है और कल को अगर किसी के साथ हमारा कोई डिस्प्यूट हो जाता है उस ट्रांजैक्शन को लेके, तो हम उसको वो बिल दिखा सकते हैं और अपना जो डिस्प्यूट है वो सेटल कर सकते हैं। इसलिए source document हमारे हम इशू करते हैं या फिर किसी से लेते हैं। तो बात करते हैं, आइए source document क्या है। Document is an evidence of a transaction. Document क्या होता है कि एक ट्रांजैक्शन का एविडेंस। ट्रांजैक्शन मतलब दो लोगों में कोई जो लेन देन हुआ उस लेन देन का एक एविडेंस जो है उसको हम source document कहते हैं। ठीक है, so document is an evidence of a transaction और एन इवेंट। अच्छा, बहुत सारे बच्चों ने मुझे ट्रांजैक्शन और इवेंट का डिफरेंस पूछा था, सो आज मैं उसको क्लियर भी कर देता हूं। मैं एक एग्जांपल के तौर पे लेता हूं कि सपोज करो फर्स्ट जैन को मैंने गुड्स खरीदी, परचेज गुड्स, मान लो मैंने बीस हज़ार की गुड्स खरीदी, तो अगर मैं सिर्फ फर्स्ट जैन की बात कर रहा हूं, सिर्फ इसी डेट की बात कर रहा हूं, तो ये ट्रांजैक्शन है and ये इवेंट भी है कि मेरे पास बीस हज़ार की मैंने किसी के साथ ट्रांजैक्शन की, गुड्स खरीदी, तो ये ट्रांजैक्शन भी हो गई और एट the end result क्या है कि मेरे पास बीस हज़ार का स्टॉक आ गया, यही मेरा इवेंट भी है। एक और एग्जांपल लेता हूं कि पाँच जन को मैंने फिर से गुड्स खरीदी, परचेज गुड्स कितने की, तीस हजार की। तो इसको भी मैं क्या बोलूँगा, ये भी ट्रांजैक्शन और इवेंट दोनों ही हैं। अगर मैं सिर्फ पाँच जन की बात करूँ, फिफ्थ जन की बात कर रहा हूँ, तो ये ट्रांजैक्शन भी है, ये इवेंट भी है। अब टोटल मेरे पास कितने का स्टॉक है, पचास हज़ार का। सपोज करो सात जन को इसमें से मैं गुड्स बेच देता हूँ, सोल्ड गुड्स, इसमें से मान लो मैं दस हज़ार की गुड्स बेच रहा हूँ, तो अगेन ये ट्रांजैक्शन भी सात जन वाली, ये भी ट्रांजैक्शन और इवेंट है, ट्रांजैक्शन and इवेंट ये दोनों ही है। पचास में से दस हज़ार की गुड्स मैंने बेच दी, अब मेरे पास कितना स्टॉक बचा, चालीस हज़ार का। इसको मैं इवेंट बोलूँगा सिर्फ, ये ट्रांजैक्शन नहीं है, क्योंकि जितनी मैंने ट्रांजैक्शंस की ये उसका एंड रिजल्ट है। अगर हम सिर्फ एक जन की बात करें तो बीस हज़ार की गुड्स खरीदी, ट्रांजैक्शन भी इसको कह सकते हो, इसको इवेंट भी कह सकते हो, क्योंकि हम फर्स्ट जन की बात कर रहे हैं। अगर मैं पाँच जन की बात कर रहा हूँ तो उसमें मैंने तीस हज़ार की गुड्स खरीदी, ट्रांजैक्शन भी है, इवेंट भी है। लेकिन मान लो टोटल जो स्टॉक मेरे पास पचास हज़ार था, इसमें से दस हज़ार की गुड्स मैंने बेच दी, तो मेरे पास स्टॉक कितना रह गया, चालीस हज़ार। तो ये कोई ट्रांजैक्शन नहीं हुई, क्योंकि ये जो मैंने ट्रांजैक्शन पीछे की उसका एंड रिजल्ट है, तो इसको हम इवेंट बोलेंगे। कहने का मतलब ये है कि आपकी जो एक ट्रांजैक्शन है, आपने जो ट्रांजैक्शन की उसको हम इवेंट भी कह सकते हैं। ये जैसे ट्रांजैक्शन की इसको ट्रांजैक्शन भी बोल सकते हैं, इवेंट भी बोल सकते हैं। लेकिन इवेंट क्या है, फोर्टी थाउजेंड, इसको हम ट्रांजैक्शन नहीं बोल सकते क्योंकि ये ट्रांजैक्शन नहीं हुई, ये तो जो ट्रांजैक्शन हुई उनका एंड रिजल्ट है। So a transaction can also be called as an event, but an event can not be called as transaction, क्योंकि इवेंट का मतलब होता है कि जो एंड रिजल्ट है। क्लियर हो गया? I hope ये आपको सबको क्लियर है। तो नेक्स्ट पे मूव करते हैं। अच्छा, अब क्या था, टाइप्स ऑफ source document, कितने तरह के document होते हैं source document. सबसे पहले आ गया कैश मेमो। कैश मेमो किसे कहते हैं? देखिए, जब हम किसी से गुड्स खरीदते हैं, यानी सेलर, गुड्स बेचने वाला, जब हमें कैश में गुड्स देता है, हम उससे कैश में गुड्स खरीद रहे हैं, तो सेलर हमें एक document देता है, उसको बोलते हैं कैश मेमो। सो क्या है cash memo? Prepared by seller. एक तो ये सेलर बनाता है, not purchaser, याद रखना, seller. Prepared by seller for goods sold against cash. ये कब बनाता है? जब कैश के अगेंस्ट, यानी कैश के बदले में वो गुड्स बेचेगा, तब वो जो document बनाता है उसको बोलते हैं कैश मेमो। I hope ये क्लियर हो गया। ज़्यादा इसकी आपको डेफिनेशंस याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ इसका क्रक्स याद रखना है कि मतलब क्या है। आपको सिर्फ एमसीक्यूज में वही पूछा जा सकता है कि कैश मेमो किसके लिए इशू किया जा सकता है, तो आपको वो चार ऑप्शन दे देंगे, आपको उसको सही टिक करना है। तो कैश मेमो कब इशू करते हैं? जब सेलर जो है कैश में गुड्स बेचेगा। उसके बाद आ गया इनवाइस या बिल। ये कब होगा? Almost same, prepared by seller, ये भी सेलर ही बनाता है, लेकिन for goods sold on credit, जब कोई गुड्स क्रेडिट में बेचेगा। तो कैश गुड्स जब भी सेलर बेचेगा तो कैश मेमो देगा, और क्रेडिट में उधार में बेचेगा तब वो क्या देगा? इनवाइस या फिर बिल देगा, राइट। Next is receipt. देखिए रिसिप्ट क्या है, जब हम किसी से कोई पैसा लेते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं सपोज मैं पढ़ा रहा हूँ और मैं किसी से फीस ले रहा हूँ, तो फीस के बदले में उसको मैं एक रिसिप्ट दूंगा।
जिसमें ये लिखा होता है कि मैंने, अ, जो भी पर्सन है उसका नाम लिखा होगा, उससे इस महीने की फीस ली है, डिटेल्स होती हैं, ठीक है। तो जब हम कोई कैश रिसीव करते हैं, फॉर रिसीविंग कैश, या फिर कोई चेक रिसीव करते हैं, उसके बदले में हम जो उसको document देते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, रिसिप्ट्स, ठीक है। नेक्स्ट is pay slip. आप में से काफ़ी सारे लोग बैंक में विजिट कर चुके होंगे, बैंक में पैसा जमा करवाने या चेक जमा कराने कभी ना कभी गए होंगे। तो जब आप बैंक में कैश डिपॉजिट करते हो या चेक डिपॉजिट करते हो तो आप सीधा कैश लेके काउंटर पे नहीं जाते, आपको एक फॉर्म फिल करना होता है जिसके ऊपर डिटेल होती है कि आपका नाम, आपका अकाउंट नंबर, कितना कैश आप डिपॉजिट कर रहे हो, डेट, ये सारी उसमें मेंशन होती हैं। तो वो जो document है उसी को क्या कहते हैं, pay slip. So source document used for, कहता है source document जो किसके लिए यूज किया जाता है, डिपॉजिटिंग कैश या चेक। जो कैश या चेक डिपॉजिट करने के लिए बैंक में यूज किया जाता है उसको बोलते हैं pay slip. Next is debit note, when goods are return to seller. देखिए मान लो हम किसी से कोई गुड्स उधार में खरीद रहे हैं, परचेज्ड गुड्स फ्रॉम डेविड, मैंने डेविड से गुड्स खरीदी पाँच हज़ार की, ठीक है। अब ये उधार में खरीदी क्यों? क्योंकि नाम है, ये मैं आपको बता चुका हूं कि जब भी किसी ट्रांजैक्शन में, सेल या परचेज की ट्रांजैक्शन में कैश की जगह किसी का नाम लिखा आएगा, it means हम क्रेडिट में खरीद रहे हैं, क्रेडिट में बेच रहे हैं। तो यहाँ मैं क्रेडिट में इसे खरीद रहा हूँ डेविड से। तो अगर मैं इसकी जनरल एंट्री बनाऊँ, परचेज अकाउंट टू क्या बनेगी, डेविड। यहाँ ये है when goods are return to seller, जब हम सेलर को, सेलर कौन है, डेविड, इसको जब हम गुड्स रिटर्न करते हैं तो हम एक डेबिट नोट देते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि डेबिट नोट, इसका डेबिट नाम ही क्यों रखा है, ये तो आपको समझ आ गया कि सेलर को जब हम गुड्स वापस करेंगे एक डेबिट नोट देंगे, लेकिन नाम डेबिट क्यों, क्रेडिट क्यों नहीं, ये वो बता रहा हूँ। अच्छा, हमने डेबिट को क्या कर दिया, डेबिट को हमने कर दिया क्रेडिट। मान लो हमने दस हज़ार की गुड्स इससे खरीदी थी, ठीक है। अब सपोज करो कि इसको दो हज़ार की गुड्स हम वापस कर रहे हैं, तो डेबिट को हम क्या कर लेंगे, डेबिट को वापस करेंगे ना, इसका उल्टा बन जाएगा, जनरल एंट्री इसकी उल-, उलट हो जाएगी, डेबिट टू परचेज रिटर्न। अब डेबिट को हमने पहले क्या किया था, क्रेडिट, अब क्या कर रहे हैं, डेबिट। तो क्योंकि अब इसको हम डेबिट कर रहे हैं इसलिए उसके लिए क्या छोड़ते हैं, हम उसको क्या देते हैं, डेबिट नोट। I hope ये आपको क्लियर हो गया। इसी तरह क्रेडिट नोट क्या है, when goods are return by customer, यानी जब कस्टमर हमें गुड्स वापस करता है, उस केस में हम सेलर हैं, हमने किसी को गुड्स बेची, मान लो सोल्ड गुड्स टू राम, मैंने राम को गुड्स बेची, यानी ये भी उधार में बेची है, ठीक है। मान लो दस हज़ार की गुड्स मैंने उधार में बेची, तो अगर मैं जनरल एंट्री बनाऊं तो मैं क्या बनाऊंगा, जनरल एंट्री बनेगी राम टू सेल्स। अब आप जनरल एंट्रीज मत पूछ लेना, कि कैसे बनेगी ये बता चुका हूँ, ठीक है। तो जर्नल एंट्री हमारी ये बनेगी। तो राम को मैंने क्या किया, डेबिट, राइट, क्योंकि मैंने उससे पैसा लेना है और जिससे पैसा लेना है वो हमेशा डेबिट में आता है क्योंकि he is my debtor. Debtor कौन, जिनसे हमसे पैसा, जिन, जिस, जिनसे हमने पैसा लेना है। सो ये हमारे लिए एसेट है। लेकिन सपोज करो कि जिसको मैंने गुड्स बेची थी, इसने इसमें से हज़ार रुपये की गुड्स मुझे वापस कर दी, तो मेरी जर्नल एंट्री उल्टी हो जाएगी, sales return to Ram, right. अच्छा, राम यहाँ पे क्या था, डेबिट, क्योंकि मैंने उससे पैसा लेना था, वो मेरा एसेट था। कितना मेरा एसेट था, दस हज़ार का, कि मैंने उससे दस हज़ार रुपया लेना था। लेकिन एक हज़ार की गुड्स उसने मुझे वापस कर दी, इसका मतलब हो गया कि मेरे जो एसेट हैं एक हज़ार रुपया कम हो गए, दस हज़ार लेना था, एक हज़ार की गुड्स उसने वापस कर दी, तो मेरे पास डेटर अब कितने रह गए, राम से मैंने कितना पैसा लेना है, नौ हज़ार, तो एक हज़ार मेरा जो कम हुआ। अच्छा, डेटर को मैंने डेबिट कर लिया क्योंकि मेरा एसेट था, इंक्रीज हुआ तो डेबिट कर लिया, लेकिन एक हज़ार मेरा डिक्रीज हुआ तो मैं उसको क्या कर लूँगा, यहाँ राम कहाँ आ रहा है, क्रेडिट में, तो क्योंकि हज़ार रुपये मेरा कम हो गया तो मैं उसको अब क्या कर लूँगा, क्रेडिट। आपको पता है कि अकाउंट्स में क्या होता है कि जब भी कोई हमें किसी चीज़ को डिडक्ट करना, माइनस करना, हम रिवर्स एंट्री करते हैं। तो जो एसेट मेरा इंक्रीज हुआ था तो मैंने डेबिट कर लिया, अब मेरा एसेट एक हज़ार रुपये डिक्रीज हो गया तो मैं उसको क्या कर लूँगा, क्रेडिट। तो इसलिए उसको क्या दिया जाएगा, क्रेडिट नोट, कि हमने आपको क्रेडिट कर दिया है। I hope ये आपको समझ आ गया कि मतलब क्या है, क्यों डेबिट और क्रेडिट नोट लिखते हैं। बाकी आपको आ, मतलब जानने की इतनी ज़रूरत भी नहीं है, आप सिंपल याद रखो कि डेबिट नोट कौन इशू करता है और क्रेडिट नोट कौन इशू करता है। चलिए, I hope ये क्लियर हो गया। अब आते हैं voucher की तरफ। सो voucher क्या है, ये जो हमने source document अभी बनाए, अब हमारा जो अकाउंटेंट है इन source document को लेकर फिर वो अकाउंटिंग voucher बनाता है, जिसमें ये देखना होता है कि किस अकाउंट को हमें डेबिट करना और किसको क्रेडिट। हमने बिल तो दे दिए, cash memo, invoice bill, receipt, payment slip, pay slip, debit note, credit note, ये सब हमने कर दिया। अब इन्हीं को लेकर हमारा जो अकाउंटेंट है वो अकाउंटिंग के लिए voucher बनाता है, जिसमें उसको ये दिखाना होता है कि किस अकाउंट को डेबिट करना है और किसको क्रेडिट। तो उसके लिए वो जो document बनाता है उसको voucher बोलते हैं। So on the basis of source document a voucher detailing the account that are debited and credit is prepared. कहता है इन source document के बेसिस पे हम जो एक voucher बनाते हैं जिसमें हमें ये देखना होता है, जिसमें डिटेल होती है कि किस अकाउंट को हमें डेबिट करना है और किस अकाउंट को क्रेडिट करना है। अब ये भी, इसकी भी टाइप्स हैं। टाइप्स ऑफ voucher कौन से हैं, एक है कैश voucher और दूसरा है non cash. First is cash, second is non cash. Cash voucher क्या है, prepared for receipt and payment of cash and cheque, it can be of two types. जब हम कोई रिसिप्ट करते हैं, कोई पैसा आता है या किसी को पेमेंट करते हैं, चाहे हम गुड्स बेचें, चाहे हम गुड्स खरीदें, चाहे हम मशीनरी बेचें, चाहे हम मशीनरी खरीदें, तो जब भी हमारी कोई ट्रांजैक्शन होती है कैश में या बाय चेक हम रिसिप्ट कर रहे हैं या पेमेंट कर रहे हैं, तो उस समय हम कैश voucher बनाते हैं। और it can be of two types, ये दो तरह के हैं। एक होता है क्रेडिट voucher. क्रेडिट voucher तब हम इशू करते हैं जब हम कैश रिसीव करते हैं, जब हम किसी से कैश लेते हैं तो हम क्या वो इशू करेंगे, क्रेडिट voucher. और डेबिट voucher कब होगा, जब हम किसी को पेमेंट करेंगे। तो आपको सिंपल याद रखना है कि ये voucher किस किस काम आते हैं। कैश क्रेडिट voucher किस काम आता है, जब हम कैश में रिसीव करते हैं, यानी कैश रिसीव करते हैं। और डेबिट voucher कब काम आता है, जब हम किसी को पेमेंट करते हैं कैश में।
दूसरा होता है non cash voucher. Non cash voucher कौन से हो गए? Prepare for transaction not involving cash. ये तो थे कैश voucher थे जिसमें हम ट्रांजैक्शन कैश में करते हैं या चेक में करते हैं। और नॉन कैश कौन से हो गए? जिसमें हम ट्रांजैक्शन कैश में या चेक में नहीं करते, उनको बोलते हैं नॉन कैश voucher. एग्जाम्पल क्या है? जैसे डेबिट नोट, क्रेडिट नोट या बिल, ये सारी नॉन कैश ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं। डेबिट नोट क्या है? हम किसी को गुड्स वापस कर रहे हैं। क्रेडिट नोट क्या है? सॉरी, हम किसी को गुड्स वापस करें। क्रेडिट नोट क्या है कि कस्टमर हमें गुड्स वापस कर रहा है, इसमें कैश की इन्वॉल्वमेंट नहीं है, कैश नहीं आ जा रहा, गुड्स आ जा रही है। या बिल कब हम इशू करते हैं? जब हम किसी को क्रेडिट में, उधार में कोई चीज़ बेचेंगे। तो नॉन कैश voucher हो गया जिसमें कैश की ट्रांजैक्शन नहीं है, for example debit note, credit note, bills या इनवाइसेस। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया। सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि हर voucher या source document का काम क्या है, वो किस काम आता है, वही आपको एमसीक्यूज पूछा जाएगा कि ये फॉर एग्जांपल पेइंग स्लिप किस काम आती है तो आपको चार ऑप्शन होंगे, या फिर डेबिट नोट किस काम आता है अगेन चार ऑप्शन होंगे, या फिर क्रेडिट voucher किस काम आता है अगेन आपके पास चार ऑप्शन होंगे। तो बस आपको ये देखना है कि ये voucher किस काम आते हैं, इसलिए मैंने एक लाइन में इसको एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप ये आपको क्लियर हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो एक और है सिंगल एंट्री सिस्टम, वो देखते हैं, कल वो वीडियो लाऊंगा। और फर्स्ट से हम, जैसे मैंने पहले भी कहा कि पीडीएफ हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। बाकी जो मेरा अपना चैनल है किरण कॉमर्स जोन, उसमें भी पीडीएफ चल रही है, तो वहाँ पे भी आप थोड़ा उसको स्टडी कर सकते हो। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।